दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Facts With Amit Pathak में। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं जो 24 मई तक कोरोना कर्फ्यू लगा है यानी लॉकडाउन है, इस बीच गाइडलाइन भी नई जारी की गई है। आपको बता दें अब विवाह की नई गाइडलाइन है जो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। इसके साथ ही बिना किसी कारण बाहर टहलने पर सख्त कार्रवाई का भी निर्देश है। ये सारी जानकारी आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, तो चलिए शुरू करते हैं। जी हाँ दोस्तों, कोविड नाइन्टीन की गाइडलाइन जो मैरिज से रिलेटेड है अब उसमें बदलाव किया गया है। यूपी में शादी सहित सार्वजनिक समारोह में अब 25 लोगों को ही अनुमति है। क्या अहम फैसले हैं आज के इस वीडियो में हम बताएंगे। आपको बता दें दोस्तों, वैश्विक महामारी कोरोना वायरस संक्रमण की दूसरी लहर पर नियंत्रण करने के प्रयास में उत्तर प्रदेश सरकार नित नए उपाय कर रही है। सरकार ने अब विवाह सहित किसी भी सार्वजनिक कार्यक्रम में सिर्फ पच्चीस लोगों को ही अनुमति का आदेश जारी किया है। पहले यह संख्या पचास थी और इससे पहले सौ थी, लेकिन अब इसे पच्चीस कर दिया गया है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने प्रदेश में चौबीस मई तक कोरोना कर्फ्यू का निर्देश दिया है, जिसे हो सकता है तो आगे भी बढ़ाया जाए, जिसमें तमाम बंदिशें लागू हैं। इसके साथ ही बिना किसी कारण बाहर टहलने पर सख्त कार्रवाई का भी निर्देश है। अब सरकार ने नया आदेश जारी किया है, जिसके बाद बंद या फिर खुले स्थानों पर समारोहों में सिर्फ एक समय में अधिकतम पच्चीस व्यक्तियों की ही अनुमति होगी। चाहे वो विवाह से संबंधित कोई समारोह हो या पार्टी हो या फिर अन्य कोई समारोह हो, उसमें पच्चीस लोगों से ज़्यादा अनुमति नहीं है। इस दौरान भी कोविड के सारे प्रोटोकॉल का पालन करना होगा। अगर इसमें जरा सी भी लापरवाही होती है तो आयोजकों पर पूरी जिम्मेदारी होगी। प्रदेश में बीते कई दिनों में विवाह समारोह में बड़ी भीड़ एकत्र होने की सूचना आ रही थी। बाराबंकी में इस दौरान भोजन को लेकर मारपीट में एक की मौत भी हो गई थी। तो एक इंपॉर्टेंट जानकारी थी जो नई गाइडलाइन है कोरोना की, जिसमें अब आपको बता दें विवाह संबंधित कोई भी समारोह होता है, पार्टी होती है, उसमें सिर्फ पच्चीस लोगों को ही अनुमति दी जा रही है। फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें इसी प्रकार के अपडेट के लिए।